Hello friends, welcome to our channel Anisha family. कैसे हो दोस्तों आप? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। फ्रेंड्स देखिए, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ ये गोपाल जी की ड्रेस। मेरे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे कमेंट किया था कि आप हमें square shape में और भी डिज़ाइन बताएं और ख़ासकर वूल से बताएं, तो इसलिए मैंने इसे वूल से बनाया है। और ये देखिए, ये डिज़ाइन बिल्कुल ही इजी है और देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव है। इसके लिए मैंने ये थ्री कलर यूज़ किए हैं। आप चाहते हैं तो इसके लिए इसे वन कलर में भी बना सकते हैं, टू में भी और मल्टी कलर में भी। और ये मैंने तीन नंबर के गोपाल जी की ड्रेस बनाई है, तो इसके लिए मैंने ये थ्री राउंड बनाए हैं। फिर उसके बाद फिर वही पैटर्न रिपीट करते हुए उसी कलर को फिर से थ्री राउंड बनाए हैं। तो अगर आप इससे बड़ी गोपाल जी की ड्रेस बना रहे हैं तो एक कलर एक्स्ट्रा और भी ऐड कर सकते हैं, जिससे आपके उससे दो जो ये राउंड हैं ये और इंक्रीज हो जाएंगे। तो और अगर आप छोटे गोपाल जी की बना रहे हैं तो इसे आप टू कलर में भी बना सकते हैं। तो इसे आप अपने अकॉर्डिंग देख लें। और इस ड्रेस की खास बात ये है कि इसके अंदर जो भी ये कलर अगर आप चूज़ करते हैं तो एक ही कलर फैमिली के कलर चूज़ करेंगे तो ये ज़्यादा अच्छी लगेगी। जिस तरह किसी भी कलर फैमिली को आप चूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले लाइट, फिर देन उसके बाद डार्क, फिर डार्क, और इस तरह से अगर आप इसे बनाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। और बनाने में ये इतनी ईजी है कि अगर आप beginner हैं तो भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसमें आप किसी भी साइज़ में बना सकते हैं। इसे ईजिली आप जीरो से लेके और कितने भी बड़े गोपाल जी के ड्रेस हो तो आप इसे ईजिली उसमें बना सकते हैं। ये डिज़ाइन ईजिली फिट हो जाएगा उसके अंदर। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये ड्रेस पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप लोगों ने मेरी ड्रेसेस को देखकर अगर कोई ड्रेस बनाई है तो आप उसे मेरे फेसबुक पेज पे भी शेयर कर सकते हैं, तो मुझे बहुत ही खुशी होगी। मेरे फेसबुक पेज का लिंक है वो मैं आपको पिन कमेंट में दे दूंगी, तो आप वहां से चेक कर लेना। और ये फोर्टीन नंबर का क्रोशिया हुक यूज़ किया है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने तीन नंबर के गोपाल जी की चोली बना ली है। और आप लोगों ने कहा था कि आप वूल से ही बनाना सिखाएं, तो आज मैंने ये ड्रेस वूल से ही बनाई है। तो वूल से बनाई थी तो हमारे पास यहाँ पे नीचे ट्वेंटी डबल क्रोशिया मेरे पास अभी नीचे थे, तो मैंने इनको इंक्रीज करके यहाँ पे ट्वेंटी फोर बना लिया है। और अगर आप लोगों को ये चोली किस तरह से बनेगी, अगर आप लोगों को ये जानना है तो इसकी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोडेड है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दूंगी, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मेरे पास नीचे पूरी चोली बनाने के बाद ट्वेंटी स्टिचेस थे, तो मैंने यहाँ पे फोर स्टिचेस इंक्रीज कर लिए। देखिए नेक्स्ट कलर की मैंने नॉट लगा ली है और यहाँ पे हम बाजू के नीचे है, यहाँ पे हमारा सेंटर बनेगा। तो हमें इस तरह से एडजस्ट करना है कि बिल्कुल सेंटर हमारा बाजू के नीचे आए। थर्ड स्टिच में यहाँ अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। तो ये मैंने सिंगल क्रोशिया से अपना वर्क स्टार्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मैं टू चैन बनाऊंगी। ये हमारा as a first double crochet count होगा और इसी के अंदर मैं फिर से टू टाइम डबल क्रोशिया बनाऊंगी इसी चैन के अंदर। तो ये देखिए, एक ही चैन में हमने थ्री टाइम डबल क्रोशिया बना लिया। अब मैं फिर से टू चैन लूंगी और अब हम टू चैन स्किप करेंगे, वन टू, और थर्ड चैन में यहाँ पे फिर से इसी तरह थ्री टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू थ्री। तो ये देखिए इस तरह से हमारे ये टू टाइम हो गए। अब फिर से हम इसी तरह से दो चैन लेंगे और फिर से इसी तरह से one two, two chain skip करके थर्ड चैन में हम यहाँ पे थ्री टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए ये वर्क हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैं नेक्स्ट यहाँ पे फिर से इसमें थ्री टाइम डबल क्रोशिया बना लूंगी, फिर टू चैन लूंगी और टू चैन को स्किप करके यहाँ पे फिर से थ्री टाइम डबल क्रोशिया बना लूंगी और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पे हमने टू चैन बनाई थी, वन टू। तो यहाँ पे हम सेकंड चैन में यहाँ पे क्रोशिया हुक को डाल के और यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देंगे। तो ये देखिए ये राउंड हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट राउंड के लिए हम इस तरह से ये जो हमारे ये थ्री जो डबल क्रोशिया है इन पे से हमें स्लिप स्टिच करते हुए यहाँ सेंटर में आना है। तो यहाँ हम इस तरह से वन टू थ्री, ये देखिए थ्री टाइम मैंने स्लिप स्टिच कर लिया और यहाँ हम इस होल के अंदर यहाँ पे पहुंच गए हैं। अब हम नेक्स्ट राउंड के लिए one two three, three chain लेंगे एज अ हमारा ये फर्स्ट डबल क्रोशिया होगा। तो ये देखिए बाजू के नीचे से हमारा ये कॉर्नर है, तो यहाँ पे हम क्रोशिया हुक पे टू लूप लेंगे और जो ये सेंटर में यहाँ पे हमारा जो भी स्टिच है इसके अंदर क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और फिर इसी लूप के अंदर हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चैन और फिर से इसी के अंदर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से क्रोशिया हुक पे इस तरह से हम टू लूप लेंगे और यहाँ पे हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया था, जस्ट इसी चैन में क्रोशिया हुक को डाल के और यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और फिर से हम इसी लूप में डबल क्रोशिया बनाएंगे इसी के अंदर क्रोशिया हुक को डाल के। तो ये देखिए हमारा ये जो कॉर्नर का है वो इस तरह से बन जाएगा। बाद फिर हम जो हमारा नेक्स्ट लूप है इसमें फिर से यहाँ पे क्रोशिया हुक को डाल के और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमने डबल क्रोशिया बना लिया और फिर क्रोशिया हुक पे हम दो लूप लेंगे और फिर इसी तरह से करेंगे। जो हमारे ये सेंटर की जो चैन होगी उसके अंदर क्रोशिया हुक को डाल के और हम यहाँ पे इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए ये हमारा सेंटर का स्टिच हो जाएगा। तो ये देखिए हमने कॉर्नर बनाना है तो हमने इस तरह से टू टाइम ट्रिपल क्रोशिया लेना है और ये हमने वन टाइम लिया। अब नेक्स्ट में हम फिर से इसी तरह से करेंगे, वन टाइम डबल क्रोशिया, फिर हम इस तरह से क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और जो सेंटर की चैन है उसमें क्रोशिया हुक को डाल के यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाने के बाद फिर से हम इसी लूप के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे, टू चैन और डबल क्रोशिया।
तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। फिर से हम टू लूप लेंगे और इसी के अंदर क्रोशिया हुक को डाल के और फिर से हम यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे और फिर इसी लूप के अंदर हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर नेक्स्ट लूप में हम फिर से इसी तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए ये वर्क हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे हमने ये सेकंड हमारा ये कॉर्नर है, फिर हमारा ये ये कॉर्नर है, सेकंड कॉर्नर। यहाँ पे मैंने डबल क्रोशिया बना लिया है। अब मैं यहाँ पे फिर से थ्री लूप लूंगी अपने क्रोशिया हुक पे और यहाँ सेंटर की स्टिच में यहाँ से डाल के मैं इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाऊंगी और फिर इसी लूप में मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो ये हमारा सेंटर का होगा और हमारा जो ये कॉर्नर, एक बार हमारा कॉर्नर बनेगा, एक बार हमारा ये सेंटर का वन टाइम बनेगा। तो जो ये बनाएंगे इसमें हम बस थ्री स्टिचेस ही बनाएंगे और जो ये कॉर्नर बनेगा इसमें हम पहले डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर सेंटर वाली स्टिच में हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे, थ्री चैन लेके फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर अपने क्रोशिया हुक पे टू लूप लेके यहाँ पे हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर हम इसी के अंदर फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हमारा कॉर्नर बन जाएगा। तो इस तरह से हमने ये देखिए फोर कॉर्नर बनाने हैं और बीच में हमने ये थ्री स्टिचेस का ये वन टाइम बनाना है। तो वन टाइम हमने ये बनाना है और वन टाइम हमने ये बनाना है और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ। यहाँ पे हमने थ्री चैन बनाई थी, वन टू थ्री, और यहाँ पे हम थर्ड चैन में यहाँ पे इस तरह से हम स्लिप स्टिच कर देंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ ये कनेक्ट हो गया और हम ये देखिए हर कलर के टू टू राउंड बनाएंगे। तो ये हमारे टू राउंड हो गए। अब हमारा इसका ये वर्क फिनिश हो गया इस वूल का, तो मैं इसे कट कर दूंगी। अब हम नेक्स्ट कलर ऐड करेंगे। ये मैंने नेक्स्ट कलर की नॉट लगा ली है। अब हमारा वर्क यहाँ पे फिनिश हुआ था। तो ये देखिए जो हमारे कॉर्नर का जो ये हमने सेंटर बनाया था, ये हमारी जो टू चैन बनाई थी, जस्ट इसके अंदर क्रोशिया हुक को डाल के और हम इस तरह से यहाँ पे इसे कनेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे फिर से हम टू चैन बनाएंगे। तो एज हमारा ये फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट होगा। अब हम फिर से दो लूप लेंगे अपने क्रोशिया हुक पे और देखिए पिछली बार हमने जस्ट इसके नीचे वाली ये वाली चैन थी, यहाँ पे हमने ये ट्रिपल क्रोशिया बनाया था। अब हम इसके नीचे वाली देखिए ये जो हमारी चैन है जिसमें हमने ये टू टाइम हमने पिछली बार डबल क्रोशिया बनाए थे, यहाँ पे इसके अंदर इस तरह से क्रोशिया हुक को डाल के और हम यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसी लूप के अंदर हम वापस से फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, one double crochet then two chain और फिर से इसी के अंदर क्रोशिया हुक को डाल के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हम अपने क्रोशिया हुक पे टू लूप लेंगे और फिर इसी चैन के अंदर यहाँ पे हमने जहाँ फर्स्ट टाइम ट्रिपल क्रोशिया बनाया था इसी के अंदर हम फिर से यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से जो हमारा ये बैक में हमारी जो चैन थी यहाँ इसके अंदर जो लूप था उसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे तो ये देखिए हमारा इस तरह से ये कॉर्नर बन जाएगा। अब नेक्स्ट हम फिर से जो हमारा ये नेक्स्ट लूप है, ये देखिए पिछली बार हमारा इन दोनों के बीच में ये एक लूप था, अब हमारे पास ये दो लूप हो गए हैं। तो इस तरह से जैसे जैसे हमारा घेरा बड़ा होगा तो हर बार हमारा एक एक लूप इंक्रीज होता जाएगा। इस तरह से हम यहाँ पे नेक्स्ट लूप में पहले हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो लूप लेंगे और फिर उसके ये जो हमारी ये थ्री जो हमने बना, जो ये थ्री हमने डबल क्रोशिया बनाए थे, जो ये सेंटर वाला जो हमारा डबल क्रोशिया है, हमने इस तरह से यहाँ पे फ्रंट पोस्ट बनाना है। ये देखिए इस तरह से बैक से हमने लिया और फिर हमने यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बना लिया। तो ये देखिए उभरा हुआ दिखेगा। और फिर इसी चैन के अंदर हम इस जो होल है इसके अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमारे सिर्फ तीन स्टिचेस ही यहाँ पे बनेंगे। फिर नेक्स्ट होल में भी हमने इसी तरह से करना है। पहले हमने डबल क्रोशिया बनाना है और फिर हमने दो लूप लेके और जो ये हमारे थ्री डबल क्रोशिया थे इस तरह से देखिए इस तरह से पीछे से क्रोशिया हुक को लेके और इस तरह से लूप लिया और फिर हमने यहाँ पे फ्रंट पोस्ट बना लिया ट्रिपल क्रोशिया और फिर हमने बैक में जो होल है उसमें डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये देखिए हमारे ये दो हो गए, इंक्रीज हो गया। अब फिर हम ये कॉर्नर में इसी तरह से करेंगे, यहाँ पे हम इसी तरह से जैसे हमने किया था इसी तरह से करेंगे तो हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। तो ये देखिए वर्क हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हम यहाँ कॉर्नर पे आ गए हैं। यहाँ पे मैं फिर से ये देखिए मैंने डबल क्रोशिया बना लिया है। फिर मैं क्रोशिया हुक पे दो लूप लूंगी और जस्ट इसके नीचे वाले स्टिच में जो अब हम बना रहे हैं उसके नीचे ये स्टिच है, तो यहाँ पे हम क्रोशिया हुक को डाल के और ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चैन लेंगे और इसी के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर दो लूप लेके अपने क्रोशिया हुक पे और इस स्टिच में डाल के हम इस तरह से यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। और फिर हम नेक्स्ट इसमें इसी तरह से करेंगे, यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाया, फिर दो लूप लिए और जो ये नीचे हमारे थ्री स्टिच है इसके सेंटर वाले स्टिच से हम इस तरह से ये देखिए इस तरह से उठाते हुए फ्रंट पोस्ट बनाते हुए हम यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे और फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक स्टिच में हमारे ये थ्री हो जाएंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे भी बना लेंगे और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पे हमने ये देखिए इस तरह से ये जो ये टू चैन बनाई थी हमने, इसकी सेकंड चैन में वन टू सेकंड चैन में हम इस तरह से क्रोशिया हुक को डाल के और यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देंगे। तो देखिए ये राउंड हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब हमने फिर से वर्क यहाँ सेंटर से स्टार्ट करना है तो हम स्लिप स्टिच करेंगे। ये देखिए ये इस तरह से स्लिप स्टिच करते हुए मैं यहाँ अपने वर्क के सेंटर में आ गई हूँ। तो यहाँ पे हम फिर से one two three, three chain बनाएंगे तो एज अ हमारा ये फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट होगी। अब फिर से हम क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और ये जो हमारा जो हम बना रहे हैं उससे जस्ट नीचे वाले, ये देखिए जो हमारा ये देखिए येलो वाली जो हमें दिख रही है, इस स्टिच के अंदर इस तरह से हमने क्रोशिया हुक को डाला और एक लूप लिया और यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे।
ये देखिए इस तरह से हमने ट्रिपल क्रोशिया बना लिया। और फिर बैक में जाके हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए फिर हम अब डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चैन लेंगे और फिर इसी के अंदर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। और फिर से हम अपने क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और फिर इसी स्टिच के अंदर देखिए इसी होल के अंदर हम इस तरह से क्रोशिया हुक को डालेंगे और इस तरह से हम एक लूप लेंगे और फिर यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर बैक में इसी जगह हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए पिछली बार हमारे ये दो स्टिचेस बने थे, अब यहाँ पे हमारे पास थ्री होल हैं। देखिए वन टू और थ्री, जो हमारा ये डिस्टेंस है बीच में ये गैप है, हमने इसमें वर्क करना है। तो अब हमारे ये वन इंक्रीज हो गया। तो हर राउंड में हमारे पास इसी तरह से इंक्रीज हो जाएगा। अब हम इस होल में इस तरह से क्रोशिया हुक को डाल के डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से क्रोशिया हुक पे हम लूप लेंगे। अब हमारे पास देखिए जो ये फ्रंट पोस्ट था ये हमने यहाँ पे बनाया था, जो हमें उभरा हुआ दिख रहा है, इसे हमने इस तरह से क्रोशिया हुक पे लेना है और यहाँ पे फ्रंट पोस्ट बनाना है ट्रिपल क्रोशिया। ये देखिए इस तरह से। और फिर से हम बैक में इसी होल में डालते हुए डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इनमें हमने हमेशा इसी तरह से थ्री स्टिचेस बनाने हैं। फिर नेक्स्ट होल में हमने फिर से इसी तरह से करना है, वन टाइम डबल क्रोशिया, फिर दो लूप हमने क्रोशिया हुक पे लिए और जो हमारा ये उभरा हुआ हमें दिख रहा है फ्रंट पोस्ट, इसी के अंदर हमने फिर से फ्रंट पोस्ट बनाना है ट्रिपल क्रोशिया और फिर से बैक में हमने डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये देखिए ये हमारा वर्क कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैं यहाँ पे फिर से नेक्स्ट में यहाँ पे जो नेक्स्ट होल है यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाऊंगी और फिर से ये देखिए ट्रिपल क्रोशिया बनाऊंगी इस उभरे हुए होल में इस तरह से लेते हुए फ्रंट पोस्ट बनाते हुए, और फिर से इसी में मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगी। और फिर हम अपने ही कॉर्नर में पहुंच गए हैं, तो यहाँ कॉर्नर में हम फिर से पहले डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से इसके नीचे वाली स्टिच में इस तरह से क्रोशिया हुक को डाल के, और फिर से यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे, टू चैन लेंगे, फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसी स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर बैक में फिर इसी तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर नेक्स्ट स्टिच इसी तरह से बनाएंगे। तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पे हमने थ्री चैन बनाई थी। तो ये देखिए हम one two three third chain में हम यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देंगे और ये देखिए इस तरह से इसे हमने कनेक्ट कर दिया और ये राउंड हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब मैंने ये टू राउंड इस कलर से ऑरेंज कलर से बना लिया तो मैं इसे कट कर दूंगी। इसका वर्क हमारा फिनिश हो गया। अब हम यहाँ पे फिर से नेक्स्ट कलर लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने नेक्स्ट कलर की नॉट लगा ली है और ये देखिए इसके सेंटर से हम फिर से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से इसे कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे वन टू थ्री, यहाँ पे हमने थ्री चैन बनाई एज अ हमारा ये फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट होगी। और क्रोशिया हुक पे हमने दो लूप लिए और देखिए जो ये हमारा जस्ट इसके नीचे वाली जो स्टिच है इसके अंदर इस लूप में हम इस तरह से डालेंगे और यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे।
और फिर इसी के अंदर ये जो लूप था हमारा बैक में जो चैन वाला, इसके अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चैन लेंगे और फिर इसी में क्रोशिया हुक को डाल के डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से हम दो लूप लेंगे क्रोशिया हुक पे और इसी स्टिच में जहां हमने पहले डाला था इसी स्टिच में हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और बैक में हम उसी होल में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। अब हमारे पिछली बार हमने ये देखिए one two three three stitches back में ये सेंटर में बनाई थी, तो अब हमारे ये वन टू थ्री फोर, देखिए ये जो हमारा गैप है ये फोर है, तो इस तरह से हमारा ये वन इंक्रीज हो गया। अब इसी तरह से करेंगे, जो ये नेक्स्ट हमारा होल है इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो लूप लेंगे क्रोशिया हुक पे और फिर जो हमें ये उभरा हुआ जो दिख रहा है ये फ्रंट पोस्ट, इसके अंदर क्रोशिया हुक को डाल के और फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया से। ये देखिए इस तरह से, और फिर बैक में हम इसी होल में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए ये पैटर्न हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैं फिर इसी तरह से नेक्स्ट होल में भी इसी तरह से करूंगी, पहले डबल क्रोशिया बनाऊंगी और फिर ये जो हमारा उभरा हुआ हमें दिख रहा है इसमें हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया और बैक में इसमें हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इस तरह से नेक्स्ट जो होल है इसमें फिर नेक्स्ट होल में, और यहाँ पे हम इसी तरह से करेंगे जिस तरह हम कॉर्नर में करते हैं, पहले डबल क्रोशिया, फिर ये जो इससे नीचे वाली स्टिच है इसमें ट्रिपल क्रोशिया, देन फिर हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो चैन लेंगे, फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर यहाँ पे हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और बैक में यहाँ पे हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूँगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में थ्री चैन बनाई थी, वन टू थ्री, यहाँ पे हम थर्ड चैन के अंदर क्रोशिया हुक को डाल के और इस तरह से हम स्लिप स्टिच कर देंगे और इसे कनेक्ट कर देंगे। तो ये देखिए ये राउंड हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट राउंड के लिए हम यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे क्योंकि हमारा वर्क सेंटर से स्टार्ट होता है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच कर दी है थ्री टाइम और यहाँ पे हम सेंटर में पहुंच गए। अब हम फिर से one two three three chain बनाएंगे एज अ हमारा ये फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट होगी और दो लूप हम क्रोशिया हुक पे लेंगे। अब नेक्स्ट जो हमारी ये स्टिच है इसके अंदर से हम इस तरह से लूप लेंगे और यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और बैक में फिर इसी जगह से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चैन लेंगे, फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और फिर इसी के जहां हमने ये फर्स्ट ट्रिपल क्रोशिया बनाया था जस्ट इसी चैन के अंदर हम इस तरह से यहाँ से डालेंगे क्रोशिया हुक को और यहाँ पे हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और बैक में इसी होल में डाल के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। अब जो हमारे ये होल हैं देखिए इस तरह से आपको इनके बीच में ये होल नजर आएंगे। तो पिछली बार हमारे वन टू थ्री फोर ये फोर स्टिचेस थे, अब हमारे पास ये फाइव होल होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। तो इस तरह से हर बार हमारा वन इंक्रीज होगा। अब इस फर्स्ट होल में इस तरह से हमने क्रोशिया हुक को डाला और वन टाइम डबल क्रोशिया बनाया, फिर हमने दो लूप लिए, और जो इसके जस्ट इस होल के नीचे ये हमें उभरा हुआ दिख रहा है ये फ्रंट पोस्ट, इसके अंदर हम फिर से फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया बनाते हुए इस तरह से। फिर हम बैक में हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसमें हमने बस थ्री स्टिचेस ही बनानी है। तो ये देखिए ये वर्क हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब यहाँ नेक्स्ट फिर होल में मैं फिर इसी तरह से करूंगी। पहले मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगी, फिर क्रोशिया हुक पे दो लूप लेके और जो ये हमें उभरा हुआ दिख रहा है इस स्टिच में हम जस्ट इस जो होल के नीचे जो स्टिच होता है उसके अंदर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया बनाते हुए। फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट होल में भी इसी तरह से करेंगे, नेक्स्ट में भी इसी तरह और नेक्स्ट में भी इसी तरह। इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम यहाँ कॉर्नर पे आ जाएंगे और कॉर्नर में हम इसी तरह से करेंगे। पहले डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर अपने क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और फिर जस्ट इसके नीचे वाली जो ये स्टिच है इस तरह से क्रोशिया हुक को डाल के हम यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर टू चैन लेके फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर क्रोशिया हुक पे दो लूप लेके यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर जस्ट बैक में जाके फिर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पे हमने थ्री चैन बनाई थी, वन टू थ्री। यहाँ पे हम थर्ड चैन में इस तरह से स्लिप स्टिच करेंगे और यहाँ पे हम कर देंगे और इसे अटैच कर देंगे। ये राउंड हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब हमने देखिए इस कलर के दो राउंड बना लिए हैं, तो मैं इस वूल को यहाँ से कट कर दूंगी। ये आप देखिए इस तरह से अगर आप बड़े Kanha ji ki dress बना रहे हैं तो आप और भी ज़्यादा कलर इसमें ऐड कर सकते हैं जिस तरह मैंने यहाँ पे किए हैं। और अगर आप छोटे Kanha ji की बना रहे हैं तो फिर से आप इसी पैटर्न को, इसी कलर को जो हमने स्टार्टिंग से लिया था येलो कलर, तो फिर इसे येलो कलर से स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फिर से येलो कलर स्टार्ट करूंगी क्योंकि अभी हमारी ये इतनी ड्रेस बनी है, अभी इतनी और बनेगी तो हमारी जो हमें डिज़ायर लेंथ है घेरे की वो हमें मिल जाएगी। फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैं फिर से येलो कलर ऐड करूंगी, तो ये मुझे अपनी जितनी लेंथ चाहिए ये इतनी है, इतनी ही और बन जाएगी। अगर आप बड़े गोपाल जी के बना रहे हैं और नेक्स्ट इससे और भी डार्क कलर लगाएंगे तो दो राउंड उससे बना ले और फिर वापस आप इसी जो लाइट कलर जो हमने स्टार्टिंग में ऐड किया था तो हम वहीं से स्टार्ट करेंगे। तो फिर से हम इसी तरह से स्टार्ट करेंगे, हमारा वही पैटर्न रहेगा जो ये हमारा सेंटर है, यहाँ पे हम इसे कनेक्ट कर लेंगे इस तरह सिंगल क्रोशिया से। फिर हम one two three, three chain बनाएंगे और फिर क्रोशिया हुक पे दो लूप लेके और जस्ट हमारे जो बना रहे हैं, जो हमारा वर्क चल रहा है जस्ट उसके नीचे, उससे नीचे वाले इस तरह से इस लूप में हम क्रोशिया हुक को डालेंगे। इसके नीचे हम इस तरह से क्रोशिया हुक को ऐसे डालेंगे और यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर बैक में जो ये हमारा होल है इसी में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से वन टू चैन लेंगे, फिर इसी के अंदर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और जहां हमने पहले ट्रिपल क्रोशिया बनाया था जस्ट इसी होल में हम इस तरह से डाल के और यहाँ पे हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और बैक में हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे।
तो ये इस तरह से हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। अब जो हमारा नेक्स्ट होल है देखिए आप इस तरह से करेंगे तो ये जो थ्री के बाद थ्री स्टिचेस हमें दिख रहे हैं, जस्ट इसके बाद ये होल दिखेगा, इसके अंदर हम फिर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से अपने क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और जो हमें जस्ट इस होल के नीचे जो लूप दिख रहा है ये हमें फ्रंट पोस्ट, इस फ्रंट पोस्ट में हम इस तरह से क्रोशिया हुक को इस तरह से डालेंगे और लूप लेंगे और यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे और बैक में हम फिर से डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये देखिए ये वर्क हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैं नेक्स्ट इसी तरह से जितने भी हमारे होल हैं इन सब में मैं इसी तरह से करती जाऊंगी। पहले मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगी, फिर दो लूप लूंगी और जो होल के नीचे वाला ट्रिपल क्रोशिया है, जो ये हमारा फ्रंट पोस्ट है, इसमें इस तरह से बैक से इस तरह से हम क्रोशिया हुक को डाल के यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे और बैक में फिर से हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम यहाँ कॉर्नर पे आ जाएंगे और यहाँ पे हम पहले डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर क्रोशिया हुक पे दो लूप लेंगे और जस्ट इसके नीचे वाली यहाँ इस तरह से इस स्टिच में हम यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पे फिर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, टू चैन लेंगे और फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और अपने क्रोशिया हुक के ऊपर फिर से हम दो लूप लेंगे और यहाँ पे जस्ट जहाँ पहले हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया था जस्ट उसके नीचे यहाँ पे हम फिर उसी लूप में हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इसी में। तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं राउंड कंप्लीट कर लूंगी और इस येलो कलर से मैं दो राउंड बना लूंगी, फिर ऑरेंज से दो राउंड बना लूंगी और फिर मैं रेड से दो राउंड बना लूंगी और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं इसी तरह से अपने ये सिक्स राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने इसी पैटर्न को दोहराते हुए देखिए यहाँ पे ये मैंने तीनों कलर वापस से ऐड कर लिए हैं और इसके मैंने येलो के टू राउंड बनाए हैं, ऑरेंज के टू बनाए हैं और मैंने ये रेड का वन राउंड ही बनाया है। तो ये देखिए हमारी जो घेरे की लेंथ है वो सफिशेंट हो गई है। अब हम यहाँ से बाहर से बाउंड्री बनाएंगे। अगर आप चाहते हैं तो बाउंड्री बना सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं, ये वैसे भी बहुत ही खूबसूरत लग रही है। तो बाहर से हम बाउंड्री बनाएंगे। ये देखिए इसके लिए हम मैं सेंटर में आ गई हूँ। अब यहाँ पे हम इस तरह से सिंगल क्रोशिया करेंगे, two time one two, two time single crochet करेंगे एंड थ्री चैन लेंगे, one two three. Three chain लेने के बाद हम यहाँ पे हमारे देखिए दो लूप है, इसमें से इस तरह से क्रोशिया को निकालेंगे और इस तरह से इसे कनेक्ट कर देंगे और फिर इसी लूप में हम टू टाइम फिर से सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो ये देखिए हमारा इस तरह से ये डिज़ाइन बन जाएगा। और फिर नेक्स्ट चैन में हम इसी तरह से सिंगल क्रोशिया करेंगे, वन, फिर नेक्स्ट में वन टाइम, टू, फिर नेक्स्ट में थ्री। ये देखिए थ्री चैन में हम सिंगल क्रोशिया कर लिए हमने। अब यहाँ पे फिर से हम one two three, three chain लेंगे और इस तरह से हम इस दो लूप में इस तरह क्रोशिया को डाल के और यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। और फिर ये हम नेक्स्ट जो हमारी चैन है उसमें हम फिर से इसी तरह से सिंगल क्रोशिया करेंगे, वन टू थ्री। तो ये देखिए ये पैटर्न हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैं फिर यहाँ पे थ्री चैन लूँगी और उसे कनेक्ट कर दूंगी सिंगल क्रोशिया से, और फिर यहाँ पे मैं नेक्स्ट वन वन करके थ्री चैन में सिंगल क्रोशिया कर लूँगी। हमें हर एक चैन में वन टाइम सिंगल क्रोशिया करना है। इस तरह से हम थ्री टाइम कर लेंगे और फिर इसी तरह से थ्री चैन बनाकर उसे कनेक्ट कर देंगे। तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूँगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पे हमने ये देखिए जो वर्क स्टार्ट किया था उसके स्टिच में इस तरह से डाल के और हम स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ नॉट लगा के इस वूल को मैं कट कर दूँगी। और इस थ्रेड को आप इस यहाँ पे जो पीछे थ्रेड है इनको आप नीटली एडजस्ट कर ले ताकि देखने में बुरी न लगे। और यहाँ पे मैं इसकी चोली की बाउंड्री बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह से दिखेगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने ये चोली की किनारी बना ली है और हमारे ड्रेस का ये देखिए फाइनल लुक है। ये देखिए देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है और आप सबने देखा कि ये बनाने में बहुत ही इजी है। सो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी ये पोशाक जो मैंने ठाकुर जी की बनाई है पसंद आई होगी। और अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा सी भी पसंद आई है, अगर मेरी वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दीजिए और अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ अपनी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और जो गोपाल जी की ड्रेस बनाना चाहते हैं या उन्हें बनाना अच्छा लगता है, वो नया डिज़ाइन ढूंढ रहे हैं, तो आप उन्हें भी शेयर कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर हिट कर दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फिर मिलते हैं इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, thanks for watching.